स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज का ये वीडियो, जैसा कि आप लोग जानते हैं, urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का Part_5 है। ऑलरेडी इसके पहले 4 पार्ट अपलोड हो चुके हैं। हर एक पार्ट में हम लोग 20-20 क्वेश्चन कर रहे थे और हम लोग 80 क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। आज ये Part_5 है। आज के इस वीडियो में भी 20 क्वेश्चन होगा और टोटल हम लोग आज के इस वीडियो तक 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे urdu grammar यानी कि urdu qawaid के, ठीक है ना। और मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि ये सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सिर्फ प्रैक्टिस के तौर पर नहीं है, ये V.V.I है यानी कि very very important objective question है। हो सकता है कि इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आप लोग के फाइनल एग्जाम में डायरेक्ट हूबहू क्वेश्चन लड़ जाए, ठीक है। तो ये चीज़ को ध्यान में रखते हुए सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ध्यान से सोच समझ कर अपने हिसाब से आंसर देने की कोशिश कीजिएगा और फिर लास्ट में कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइएगा कि आप लोग आज के इस वीडियो में 20 क्वेश्चन में से कितना क्वेश्चन सही कर पाए हैं। और बाकी मैं हर एक क्वेश्चन को एकदम डीपली समझा कर आंसर तो बताऊंगी ही, तो आप लोग हर एक क्वेश्चन को समझ कर आंसर जो है ना याद कीजिएगा। तो चलिए आज के इस इम्पॉर्टेंट वीडियो को शुरू करते हैं और उससे पहले आप लोग फटाफट वीडियो को कर दें लाइक, शेयर, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है आप लोगों को। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है ना। तो चलिए without any further delay let's go to start. तो यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है क्वेश्चन नंबर 81 से। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी हम लोग इसके पहले 80 क्वेश्चन कर चुके हैं, तो 81 नंबर क्वेश्चन से सवाल स्टार्ट हो रहे हैं। और देखिए सवाल है कि कदीम का मानी क्या है, यानी कि कदीम का मतलब आप लोगों को बताना है कि कदीम का मानी क्या होता है, इसका मीनिंग क्या है। ऑप्शन ए में है शर्मिंदा, बी में है पुराना, सी में है ज़माना और डी में है पोशीदा। ऑलरेडी आप जानते हैं कि कदीम का मानी होता है पुराना और जदीद का मतलब होता है नया। ये दोनों वर्ड याद रखिएगा, कदीम का मतलब पुराना और जदीद का मतलब, जदीद कैसे लिखा जाता है इस तरह से, जदीद का मतलब होता है नया, ठीक है। तो यहाँ पर कौन से ऑप्शन में दिख रहा है पुराना? ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। इसको धीरे से टिक कीजिए और आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जुल्म की ज़िद क्या होगी? ऑप्शन ए में है खाम, बी में है रहम, सी में है शिकायत और डी में है इकरार। तो जुल्म का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड होता है रहम। Option number B is the correct answer. अगला सवाल है कि हद का जमा क्या है? ऑप्शन ए में है हदद, बी में है हुदूद, सी में अहदाद और डी में है हुदूद। ऑब्वियस वाली बात है, मैं आप लोगों को कितना बार बताई हूँ कि हद का जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन होता है हुदूद, यानी कि option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, मैं फटाफट लेकर चल रही हूँ ताकि आप लोगों का समय कम लगे और ज़्यादा क्वेश्चन आप लोग कर पाएँ। और कमेंट बॉक्स में एक बार आप लोग लिखकर बता भी दीजिएगा कि जो क्वेश्चन आप लोगों को कराया जा रहा है वो समझ में आ रहा है कि नहीं। और then video को लाइक भी करें और शेयर भी करें अपने दोस्तों, पड़ोसियों, अपने छोटे बड़े भाई बहन, जितने भी आप लोगों के कॉन्टैक्ट में लोग हैं चारों तरफ शेयर करते हैं, ठीक है। और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 84 है कि जाहिद सोया है, जुमला में सोया क्या है? ऑप्शन ए में है फेल, बी में है फ़ाइल, सी में है मफूल और डी में है सिफत।
तो यहाँ पर आप लोगों को तो डायरेक्ट दिख जा रहा है कि जाहिद सोया है, इसमें सोया पूछा जा रहा है कि सोया क्या है। तो सोया, सोना एक काम है ना, और काम को Urdu Grammar में फ़ेल कहते हैं। तो सोया क्या है? एक फ़ेल यानी कि क्रिया है, वर्ब है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि ज़ैल में लाहका की निशानदही कीजिए, यानी कि लाहका वाला लफ्ज़ आपको पहचानना है। ऑप्शन ए में है गैर हाजिर, बी में है हम सफ़र, सी में है डाक खाना और डी में है बेशक। तो ये बहुत आसान है आप लोगों के लिए। ला से लाहका, ला से लास्ट ऑलरेडी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ, जो लास्ट में जुड़ जाए। तो देखिए कौन से लफ्ज़ के लास्ट में हुरूफ जुड़ा हुआ है, यहाँ पर ध्यान दीजिए। सबसे पहले तो हाजिर था और हाजिर के स्टार्टिंग में, शुरू में जुड़ा हुआ है गैर, सौ से शुरू और सौ से साबका, यानी कि जो शुरू में जुड़े उसे साबका कहते हैं। तो ये तो शुरू में जुड़ा हुआ है गैर, यानी कि ये साबका वाला लफ्ज़ है, यानी कि ये साबका वाला लफ्ज़ है तो इसको तो कहेंगे नहीं लाहका। ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं, हमें लाहका की पहचान करनी है। सफ़र था और स्टार्टिंग में, शुरू में जुड़ा हुआ है हम, यानी कि ये भी साबका वाला लफ्ज़ है, ये भी नहीं होगा। डाक था और लास्ट में जुड़ा हुआ है खाना, तो जी हाँ ये लास्ट में जुड़ा है ना, जो लास्ट में जुड़ता है उसे लाहका कहते हैं। तो यही है लाहका वाला लफ्ज़, option number C is the correct answer. ठीक है, और बाकी ये जितने भी तीनों ऑप्शन हैं इसमें शुरू में जुड़े हुए हरूफ, तो शुरू में जो जुड़ता है सौ से शुरू और सौ से साबका, उसे क्या कहते हैं? साबका कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कि इरफान सोया होगा कौन सा जुमला है? ऑप्शन ए में ख़बरिया, बी में है सवालिया, सी में है शकिया और डी में है बयानिया। डायरेक्ट पता चल रहा है इस जुमले से कि इरफान सोया होगा यानी कि कंफर्म नहीं है, इरफान सोया होगा यानी कि इसमें शक पाया जा रहा है। तो option number C is the correct answer. क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, शकिया जुमला है ये, जिसमें शक पाया जा रहा है, पता नहीं है कि इरफान सोया है कि नहीं सोया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काश वह आता कौन सा जुमला है? ऑलरेडी आप लोगों को पढ़ाया जा चुका है जुमला का हर एक टाइप। तो ऑप्शन ए में है ख़बरिया, बी में है सवालिया, सी में है शकिया और डी में है इंशाइया। काश वह आता जुमला का टाइप बताना है। काश वह आता, इसमें तमन्ना पाया जा रहा है, ठीक है, ख्वाहिश पाई जा रही है, काश वह आता। तो इस तरह के जुमले को हम लोग कहते हैं इंशाइया। Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, और इसी वजह से मैं आप सभी लोगों को बार बार कहती हूँ कि जो लोग Urdu Grammar को कंप्लीट नहीं पढ़े हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है प्लेलिस्ट का, आप लोग Urdu Grammar को सबसे पहले कंप्लीटली पढ़ लें और तब ये सारा क्वेश्चन करेंगे तो आप लोगों को मज़ा भी आएगा, समझ में भी आएगा और साथ साथ में प्रैक्टिस भी होगा और ये भी पता चलेगा कि जो Urdu Grammar के टॉपिक को आप लोगों ने पढ़ा है उसे किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 88 है कि ज़ैल में से कौन लक़ब है? ऑप्शन ए में है बुलबुल हिंद, बी में है पप्पू, सी में है इब्न मरियम और डी में है खान बहादुर। क्या होना चाहिए? ऑलरेडी आप लोगों को पढ़ाया जा चुका है ना, ज़ैल में कौन लक़ब है?
बहुत आसान question, Bulbul Hind is the correct answer. Pappu होगा नहीं, इब्न मरियम होगा नहीं और खान बहादुर तो बिल्कुल नहीं होगा। ऑप्शन नंबर ए हो गया बुलबुल हिंद। और इनफैक्ट जो मैं आप लोगों को पढ़ाई थी ना, लक़ब या फिर खिताब हो गया, तखल्लुस हो गया, कुनियत हो गया, तो उसमें ऑप्शन जो उसमें एग्जाम्पल था वो यही था, बुलबुल हिंद। लक़ब का एग्जाम्पल मैं यही दी थी। तो विजुअली बात है, option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में स्कूल क्या है? ऑप्शन ए में है इसम मारफा, बी में इसमें ज़र्फ़, सी में इसमें आला और डी में है इसमें ज़मीर। इसका तो आप लोग डायरेक्ट आंसर बता सकते हैं, बिना देखे सुनकर ही आप लोग बता सकते हैं। दर्ज ज़ैल में स्कूल क्या है? स्कूल जगह का नाम है ना, जगह या फिर वक्त के नाम को कहते हैं हम लोग इसमें ज़र्फ़। तो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया इसमें ज़र्फ़, इसको धीरे से टिक कीजिए और आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में इसमें मुकब्बर है। मुकब्बर का मतलब होता है बड़ा किया हुआ, यानी कि जिस नाम से बड़ापन जाहिर हो। तो चलिए देखते हैं, पगड़ी, लोटा, देगची और चाकू, ये चार ऑप्शन है। इसमें कौन से ऑप्शन से आप लोगों को बड़ापन जाहिर हो रहा है? देखिए ज़रा, पगड़ी, पगड़ के सामने पगड़ी छोटा पड़ जा रहा है, पगड़ी से छोटापन जाहिर हो रहा है, तो ये तो इसमें मुसग़्ग़र लफ्ज़ है, ये होगा नहीं। बी में है लोटा, जी हाँ, लोटा जो है ना इससे बड़ापन जाहिर हो रहा है, लोटा, तो इसको क्या कहेंगे हम लोग? इसमें मुकब्बर कहेंगे। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ जाते हैं फटाफट। अगला सवाल है कि आसमान पर दिमाग होना मुहावरे का मानी है। अब यहाँ पर मुहावरा से क्वेश्चन पूछ दिया गया है, आसमान पर दिमाग होना का मतलब क्या है? ऑप्शन ए में है बेरुखी से पेश आना, और बी में है बहुत गुरूर होना, सी में है तरक्की पर होना और डी में है जिम्मेदारी लेना। तो आसमान पर दिमाग होना इस मुहावरे का मानी होता है बहुत गुरूर होना। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, ख़बर की जमा है। ऑप्शन ए में है ख़बरें, बी में है अखबार, सी में है ख़बरोर और डी में है ख़बरों। सी में है ख़बरूर और डी में है ख़बरों। तो ऑलरेडी आप लोगों को बताई थी जब मैं वाहिद जमा का ट्रिक आप लोगों को बता रही थी कि वाहिद जमा लफ्ज़ को कैसे याद रखेंगे, क्या ट्रिक है, तो उसी वक्त बताई थी ना कि ख़बर का जमा यानी कि प्लूरल होता है अखबार। Option number B is the correct answer. अगर वाहिद जमा, वाहिद जमा ये ऐसा टॉपिक है ना कि अगर आप लोग इसको कंप्लीट करके जाते हैं तो वाहिद जमा से ही आप लोगों को कम से कम पाँच क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं, पाँच क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। जी हाँ, तो वाहिद जमा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, चाहे आप Class 10 के स्टूडेंट हो चाहे आप क्लास 12 के स्टूडेंट हो। और वाहिद जमा लफ्ज़ को याद रखने का ट्रिक ऑलरेडी आप लोगों को बताया जा चुका है। अगर आप लोग यूट्यूब पर सर्च करते हैं वाहिद, एक मिनट, वाहिद जमा ट्रिक बाई Muskaan mam, और ध्यान रहे Muskaan mam में M U S K double A रहना चाहिए, डबल ए लगाए ज़रूर, बाई Muskaan mam, तो आप लोगों को वो वीडियो मिल जाएगा।
आप लोग ज़रूर उस वीडियो को देख लीजिएगा और ट्रिक को जानना ज़रूरी है कि कैसे आप आसानी से ट्रिक के ज़रिए वाहिद जमा लफ्ज़ को याद रख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आज़ाद की ज़िद क्या होगी? ऑप्शन ए में है उम्मीद, बी में है ज़िंदगी, सी में है ग़ुलाम और डी में है शागिर्द। तो आज़ाद की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड क्या होना चाहिए? आज़ाद का अपोजिट वर्ड ग़ुलाम। Option number C is the correct answer. जिस तरह आसमान का ज़मीन, उस तरह से आज़ाद का ग़ुलाम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में से साबका की निशानदही कीजिए। अब यहाँ पर साबका वाला लफ्ज़ बताना है। ऑप्शन ए में है गुस्ल खाना, बी में है फ़नकार, डी में है सॉरी सी में है अक्लमंद और डी में है बाशऊर। ध्यान से यहाँ पर देखिए, स से शुरू और स से साबका, यानी कि जो शुरू में जुड़ जाए, लफ्ज़ के स्टार्टिंग में जो हुरूफ जुड़े उसे कहते हैं हम लोग साबका। देखते हैं कि कौन सा लफ्ज़ है जिसके स्टार्टिंग में हुरूफ जुड़ा हुआ है। ध्यान से यहाँ पर देखना है। पहले था गुसल और लास्ट में जुड़ा है खाना, यानी कि ये तो लाहका वाला लफ्ज़ है, ये तो होगा नहीं। पहले था फ़न और लास्ट में जुड़ा है कार, यानी कि ये भी लाहका वाला लफ्ज़ है जो कि लास्ट में जुड़ा है। पहले था अक्लमंद और लास्ट में जुड़ा हुआ है, पहले था अकल और लास्ट में क्या जुड़ा है मंद, यानी कि ये भी लाहका वाला लफ्ज़ है। शुरू में तो जुड़ा है यहाँ ऑप्शन नंबर डी में, पहले था शऊर और शुरू में बा जुड़ा है, यानी कि ये है साबका वाला लफ्ज़, तो option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, शायर की जमा है, यानी कि प्लूरल बहुवचन। शायर का आप लोग जानते हैं शुअरा होता है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, दरख्त क्या है? ऑप्शन ए में है जामिद, बी में है फ़ेल, सी में है मसदर और डी में है मुश्तक। तो दरख्त जो है ना ये एक जामिद है, इसमें जामिद, क्योंकि ना तो ये किसी दूसरे लफ्ज़ से बना है और ना ही इसे कोई दूसरा लफ्ज़ बन सकता है। अगला सवाल है कि दर्ज ज़ैल में झुकाव क्या है? ऑप्शन ए में है मसदर, बी में है हासिल मसदर, सी में है मुश्तक और डी में है जामिद। तो झुकाव जो है ना ये एक हासिल मसदर है। Option number B is the correct answer. ऐसा लग रहा है ना कि ये मसदर से बना है, झुकना से बना है झुकाव, तो ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, लिखने वाला क्या है? ऑप्शन ए में है मसदर, बी में है हासिल मसदर, सी में है मुश्तक और डी में है जामिद। तो लिखने वाला ये एक मुश्तक है जो कि मसदर लिखना से बना है, लिखने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है, यानी कि स्त्रीलिंग है। ऑप्शन ए में है दलील, बी में है फ़ैसला, सी में है दर्द और डी में है नसीब। तो नसीब ऑप्शन नंबर डी तो होगा नहीं, ध्यान से सुनिए। दर्द भी नहीं होगा, मुझे दर्द हो रहा है, ये भी नहीं होगा। फ़ैसला, आपको, आपने गलत फ़ैसला लिया है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा। सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, आपकी दलील ठीक नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका नहीं, आपकी, आपकी दलील ठीक नहीं, तो दलील ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है, स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन है कि घबराना क्या है बताइए। ऑप्शन ए में है मस्दर, बी में हासिल मस्दर, सी में है मुश्तक और डी में है जामिद। ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। घबराना जो है ना ये एक मस्दर है। Option number A is the correct answer. So finally आज के इस वीडियो में हम लोग 20 क्वेश्चन कंप्लीट किए और टोटल बात की जाए तो टोटल आज के इस वीडियो तक हम लोग 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कवर कर चुके हैं। इक्यासी नंबर क्वेश्चन से सवाल स्टार्ट हुआ था और 100 नंबर क्वेश्चन पर एंड हुआ, यानी कि टोटल 100 क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं urdu grammar का। आज के इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन कराया गया अगर आप लोग को समझ में आया है देन कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं, और किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो भी कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दीजिएगा। हो सकेगा तो नेक्स्ट वीडियो में मैं इस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। और वीडियो को फटाफट लाइक करें, शेयर करें। आज के इस वीडियो में जो कुछ भी समझाया गया है समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर तो बनता है। चैनल पर नए नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।